Hello dear students, welcome back to my Studymate Delhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करेंगे worksheet-24 की, जो class -9 के सामाजिक विज्ञान के अर्थशास्त्र के अंतर्गत आई हुई है, जो 2 सितंबर 2021 के लिए शेड्यूल हुई है, जिसका उप विषय है पालमपुर गांव की कहानी-2। ठीक है, इसके पहले पालमपुर गांव की कहानी फर्स्ट पे वीडियो डाली जा चुकी है। अब आज हम लोग देखेंगे पालमपुर गांव की कहानी-2। ठीक है, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तो आइए बच्चों, अब शुरू करते हैं। पालमपुर में खेती मुख्य क्रिया है। जो खेती का कार्य है वो पालमपुर गांव की मुख्य आर्थिक क्रिया है, जबकि अन्य कई क्रियाएं जैसे लघु स्तरीय विनिर्माण, डेयरी, परिवहन आदि सीमित स्तर पर की जाती है। मतलब पालमपुर गांव, देखिए यह एक काल्पनिक गांव है, वास्तविकता में कोई ऐसा गांव है नहीं, लेकिन इसको समझने के लिए ऐसा किया गया है। तो देखिए उसमें तो कई क्रियाएं हो रही हैं उस गांव में, लेकिन जो मुख्य आर्थिक क्रिया है वो वहाँ पे क्या है, कृषि है। ठीक है, खेती करना है। और अन्य क्रियाओं में कौन-कौन सी क्रियाएं हैं, जैसे लघु स्तरीय विनिर्माण है, डेयरी है और परिवहन आदि हैं। देखिए इन्हें गैर कृषि क्रियाएं कहा जाता है। जैसे गैर कृषि क्रिया में क्या-क्या आ जाएंगी, देखिए लघु स्तरीय विनिर्माण, डेयरी, परिवहन, ये चीज़ें आ जाएंगी गैर कृषि क्रियाएं में। इन उत्पादन क्रियाओं के लिए विभिन्न संसाधनों की आवश्यकता होती है, जैसे प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित संसाधन, मानव प्रयास, मुद्रा आदि। ठीक है बच्चों, देखिए जो ये उत्पादन क्रियाएं हैं इनके लिए विभिन्न संसाधनों की ज़रूरतें पड़ती हैं। प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित संसाधन, मानव और मुद्रा। ठीक है, उत्पादन का उद्देश्य ऐसी वस्तुएं और सेवाएं उत्पादित करना है जिनकी हमें आवश्यकता है। वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए चार चीज़ें आवश्यक होती हैं। ठीक है, वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए चार चीज़ें अति आवश्यक हैं, जिसमें पहली आवश्यकता है भूमि। ठीक है, भूमि तथा अन्य प्राकृतिक संसाधन जैसे जल, वन, खनिज। देखिए पहली आवश्यकता में क्या था कि भूमि और अन्य प्राकृतिक संसाधन जैसे कि जल, वन और खनिज। दूसरी आवश्यकता है श्रम।
पहला हो गया भूमि, दूसरा क्या हो गया श्रम, अर्थात वे लोग जो काम करेंगे। तीसरी आवश्यकता है भौतिक पूंजी, ठीक है, उत्पादन प्रत्येक स्तर पर अपेक्षित कई तरह की आगतें। और चौथी आवश्यकता है ज्ञान या उद्यम की, आजकल इसे मानव पूंजी कहा जाता है। ठीक है बच्चों, और उत्पादन की इन आवश्यकताओं को हम उत्पादन के कारक कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि उत्पादन के कितने कारक हैं तो आप चार लिखेंगे। पहला लिख देंगे भूमि, ठीक है, शार्ट में। दूसरा हो जाएगा श्रम, तीसरा हो जाएगा पूंजी, ठीक है, और चौथा हो जाएगा ज्ञान या और उद्यम। तो ये तरीके हैं इसको बताने के। और आगे है, देखिए एक उद्योग है कपड़ा बनाने का, ठीक है, सूती कपड़ा उद्योग, तो उसको यहाँ पे आपको दिखाया गया है। और आगे देखिए उत्पादन के कारक आपको दिए गए हैं। उत्पादन के चार कारक अभी मैंने आपको बताया था, कौन-कौन से हैं? भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यम। इनमें से अगर कोई एक भी ना हो तो ऐसे में उत्पादन हो पाना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, आप खुद से सोच लें, जैसे आपको श्रम दे दिया जाए, पूंजी दे दी जाए और उद्यम दे दिया जाए, तो क्या बिना भूमि के आप उत्पादन कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। भूमि है, पूंजी है, उद्यम है, श्रम नहीं है तो फिर कोई मतलब नहीं है। पता चला भूमि है, श्रम है, उद्यम है, पूंजी नहीं है, तो बिना पूंजी का हम कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, और पता चला हमारे पास पूंजी है, श्रम है और भूमि है, पर उद्यम नहीं है, हमारे पास दिमाग ही नहीं है, ज्ञान ही नहीं है, तभी भी हम कुछ नहीं कर सकते। देखिए जो पूंजी है बच्चों वो दो प्रकार की होती है, एक होती है अस्थायी पूंजी और दूसरी होती है कार्यशील पूंजी। तो इस तरीके से ये चीज़ें थी। और आज की वर्कशीट में बच्चों कुछ प्रश्न दिए गए हैं, प्रश्नों की संख्या पाँच है, तो आइए उन प्रश्नों को देखते हैं। उत्पादन से आप क्या समझते हैं? दूसरा है उत्पादन के सभी कारकों के नाम बताइए। तीसरा प्रश्न है उत्पादन के कारकों में से कौन सा कारक सबसे महत्वपूर्ण है और क्यों? और चौथा प्रश्न है पालमपुर में की जाने वाली किन्हीं तीन गैर कृषि क्रियाओं के नाम लिखने हैं आपको। और पांचवा है उत्पादन क्रियाओं के लिए किन संसाधनों की आवश्यकता होती है। तो ये कुल पांच प्रश्न है बच्चों। आइए इन प्रश्नों के हम उत्तर जानने का प्रयास करते हैं। पहला है उत्पादन से आप क्या समझते हैं? तो इसमें आप लिख सकते हैं कि जिन वस्तुओं और सेवाओं को हम चाहते हैं, जिन वस्तुओं और सेवाओं को हम चाहते हैं उनका उत्पादन या निर्माण करना उत्पादन कहलाता है। ठीक है, और अगला प्रश्न है उत्पादन के सभी कारकों के नाम बताइए। ठीक है, तो उत्पादन के जो चार मुख्य कारक हैं वे कौन हैं? तो वे कारक हैं, पहला भूमि, दूसरा श्रम, तीसरा उद्यम, चौथा पूंजी। आप ये चार ही मुख्य रूप से लिख सकते हैं और इसको और आगे बढ़ाना चाहें तो आपको बताया गया पूंजी दो प्रकार की होती है, पहला होता है निश्चित पूंजी और दूसरा होती है कार्यशील पूंजी। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। जो तीसरा प्रश्न है वो है उत्पादन के कारकों में से कौन सा कारक सबसे महत्वपूर्ण है और क्यों? तो आप देखें, मानव पूंजी या उद्यम अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि इनके बिना अन्य सभी पूंजी का उपयोग नहीं किया जा सकता। तो सबसे ज़रूरी है मानव पूंजी, मतलब इंसानों का होना ज़रूरी है, तभी कोई चीज़ हो पाएगा। और अगला है, पालमपुर में की जाने वाली किन्हीं तीन गैर कृषि क्रियाओं के नाम बताना है आपको। तो गैर कृषि में आ जाएंगे छोटे पैमाने पर विनिर्माण, डेयरी और परिवहन। तो ये चीज़ें आप उसमें शामिल कर सकते हैं। और अंतिम प्रश्न है, उत्पादन क्रियाओं के लिए किन संसाधनों की आवश्यकता होती है? तो बच्चों, उत्पादन क्रियाओं के लिए प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित वस्तुएं, मानव प्रयास, मुद्रा आदि की आवश्यकता होती है। तो बच्चों, इस तरीके से आपका आज का ये वर्कशीट कंप्लीट होता है, वीडियो यहाँ पे कंप्लीट होती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.